चैनल आपका स्वागा से देखी थैली की कटिंग कैसे होगी एक अपड़ा ले लिए मैं इसके कटिंग करना है अब इसकी चौड़ाई या लंबाई आपको बताती हूं कितना है इसको मैं डबल फोल्ड में कर ली हूं अब इसकी लंबाई देखती हूं कितना है इसकी लंबा ही औरे यहां से इस इसको यहां पर रखना है और इसको मेजरमेंट कर लेना है कर देखती है किसे इसकी चौड़ाय आई यहां पर 4", इसको शाड़ में करना है और यहांग से इसको डबल फोल्ड में करना है डावल फोल्ड में करना है इसको काटिंग करके अलग कर देना है अब यहां इसको मैं काटिंग करके अलग कर देंगी अब एक टुकड़े को साइड में करना है अब इसको बराबर से करना देखना है आ जा रहा कि ना है याहां से रखना और इसको चेक कर लेना है इं फिने साइड को थोड़ा सा यहां पे बिश्वा चिरी प्रख़ाय अलग करना पड़ा dat killed इंब इसको बढ़ा लोगी कपड़े को अब इस सेंटर में से इसको यहां से 김टिंग कर ना है अलग कर देना इसको अब यहां से इसको मैं कटिंग करके अलग कर दूंगे दोनों पाट को क्योंकि इसमें जॉइंट लगेगा अब यहां से अब यहां से लेना है चार इंचे चार इंच पर मारका कर देना है अब यहां से सीधा इसको मैं मारका कर दूंगी कि अधा इंचे सिलाए मारजन के लिए अब 20 सेंटर में है अब इस सेंटर में आप इसको चार फोल्ड में करना है अब यहां से चौड़ाई मैं ले रहे हूं दो इंच लंबाई मैं ले रहे हूं दो इंच चौड़ाई मैं यहां पर ले रहे हूं एक इंच अब यहां पर एक बॉक्स बना देना है और इसको कटिंग करके निकाल देना है जैसे मार कर लगा इसे कर लेना है कि कपड़ा मोटा इसको सिंगल कटिंग करना पड़ेगा अब यहां से इसको कटिंग कर देना साइड में करना है अब यहां से इसको कटिंग कर देना है अब यहां से इसको कटिंग कर देना है अब एक पाट की कटिंग हो गई है दूसरे भी पाट को ऐसे कटिंग कर लेना है इसको भी डबल फोल्ड में करना है अब दोनों पार्ट की कटिंग हो गई अब जो बीज का बचे को कपड़ा है इसमें से पट्टी की निकालना है देख रहे हैं यहां पर आ रहा कि नहीं अब इसको यहां पर इतना इतना इसमें स्ट्रहा है इसमें कटिंग कर लेना है अब चलते हूं मसिन पर इसकोई स्टीज करते हूं और आपको दिखाँंगी इसको कैसे कटिंग करना आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगी वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा इसलिए इसको दूसरे वीडियो में दिखाऊंगी कैसे इसको स्टीच करना धान्यवाग